Hello everyone, welcome to JimsOrbit. तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इसमें हम बात करने वाले हैं एनालिटिकल reasoning बेस्ड क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आप लोग समझ सकते हो कि फिगर काउंटिंग की तरह ही होते हैं। जैसे कि आपको एक ट्रायंगल दे दिया, उसमें ढेर सारी लाइनें खींच दी गई और आपसे पूछ रहा है कि इसमें कितने ट्रायंगल हैं, ये आपको काउंट करके बताना है। तो कुछ इस तरह के क्वेश्चन इसमें होने वाले हैं। स्टार्ट करने से पहले डेली हम लोग होमवर्क क्वेश्चन को करते हैं। तो आज आपको बता देते हैं कि जो कल का होमवर्क क्वेश्चन था उसमें एडिशन और डिवीज़न ये साइन में थोड़ा सा चेंज होने की वजह से क्वेश्चन आपका मिसप्रिंट हो गया था। दैट्स वाई कल का क्वेश्चन हम नहीं ले रहे हैं, ठीक है। तो आइए सीधे ही स्टार्ट करते हैं एनालिटिकल reasoning के क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट अब आपकी स्क्रीन पे है। स्टार्ट हमने किया है बहुत ही सिंपल लेवल से। आप इसको निकाल लेते हो कि इसमें कितने ट्रायंगल है, तो हम आपको एक ट्रिक बताएंगे और ये ट्रिक आपको इसमें इजीली समझ में आ जाएगी। तो जब हम बड़े ट्रायंगल लेंगे जिसमें ढेर सारी लाइनें होंगी तो उसमें भी आप लोग इजीली निकाल लोगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, find the number of triangles in the given diagram. Question आपको क्लियर हो गया, आपको ये एक ट्रायंगल दिया है और इसमें आपको काउंट करना है कि कितने ट्रायंगल हैं। तो बहुत ही सिंपल सा है ये, इसमें तो आप लोग काउंट कर लोगे कि एक ट्रायंगल ये वाला हो गया, दूसरा ये वाला हो गया और ये जो पूरा पूरा बना है ये तीसरा हो गया। तो ओवरऑल आप लोग काउंट कर लेते हो कि इसमें तीन ट्रायंगल आ रहे हैं, ठीक है। अब आपको अगर ढेर सारी इसमें लाइनें कर दी जाए तो आप कैसे काउंट करोगे, बहुत ही मुश्किल हो जाएगा फिर तो। तो आप इसकी ट्रिक समझिए। ट्रिक हम आपको बता रहे हैं सिंपलेस्ट वे में। देखिए जितने यहाँ पे पार्ट्स रहेंगे, यानी कि जो लाइन यहाँ से टॉप से आ रही है कॉर्नर से और यहाँ तक आकर के मिल जाएगी, तो इसमें कितने पार्ट हुए इस ट्रायंगल में, दो पार्ट हुए। आप इसको नंबरिंग कर लो वन और टू। हमने क्या किया, नंबरिंग कर लिया वन और टू, और जितने नंबर्स आते जाएंगे इसको आप लोग ऐड करते जाओ। सपोज यहाँ पे वन और टू नंबर है तो आप वन और टू को ऐड कर दो, तो ये हो जाएंगे आपके टोटल ट्रायंगल जो कि डायग्राम में बने हुए हैं। तो आपने वैसे भी काउंट किया था थ्री ट्रायंगल आए थे, और अगर पार्ट्स करने के बाद हम इसको नंबरिंग करके ऐड कर लेंगे तो वैसे भी आपके थ्री ट्रायंगल आ रहे हैं। अब इसमें एक लाइन अगर और कर दी जाए तो इसमें बताइए कितने ट्रायंगल होंगे। आप ट्रिक से निकालोगे, बहुत ही ईजिली से निकल आएगा। इसमें कितने पार्ट्स हो रहे हैं टोटल, थ्री पार्ट्स हो रहे हैं। इसको नंबरिंग कर लीजिए one two three, three parts हैं। जितने भी नंबर आए इन सबको ऐड कर दीजिए, one plus two plus three कितना हो जाएगा, वन प्लस टू हो गया थ्री और थ्री प्लस थ्री हो जाएगा सिक्स। तो ओवरऑल इस डायग्राम में कितने ट्रायंगल आ रहे हैं, सिक्स ट्रायंगल आ रहे हैं। मे भी आप लोग इसमें भी काउंट कर सको, पर अब जो डायग्राम आने वाला है नेक्स्ट डायग्राम, इसमें काउंट करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, तो आप लोगों को इसके लिए ट्रिक ही अप्लाई करनी पड़ेगी, ठीक है। आइए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट डायग्राम जो कि है थर्ड। थर्ड डायग्राम आपके सामने ये है और आपको इसमें क्या करना है, ट्रायंगल काउंट करने हैं। तो जल्दी से बताइए इसमें कितने ट्रायंगल हैं, काउंट कर सकते हैं तो काउंट करिए, पॉसिबल नहीं है इसमें काउंट करना। अब इसको क्या करते हैं हम लोग ट्रिक से अप्लाई करते हैं।
तो जब इसमें ट्रिक अप्लाई करेंगे तो आपको वही चीज़ करना है, जितने पार्ट्स हुए हैं उनको नंबरिंग कर लेते हैं। तो इसमें कितने पार्ट्स हैं, one two three four and five parts हैं, ठीक है। कितने पार्ट्स हैं इसमें, फाइव पार्ट्स हैं। अब इन्हीं सारे नंबर्स को क्या करना है, ऐड कर देना है। तो सिंपली हम ऐड कर लेते हैं one plus two plus three plus four और प्लस फाइव। तो सभी नंबर को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, one plus two three, three plus three six, six plus four ten और टेन प्लस फाइव कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन। तो ओवरऑल इस डायग्राम में कितने ट्रायंगल आ रहे हैं, फिफ्टीन ट्रायंगल आ रहे हैं, ठीक है। ये भी कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया। अब हम लोग थोड़ा सा इसको लेवल को बढ़ाते हैं और देखते हैं कि अगर इसमें बीच से भी लाइनिंग कर दी जाए, सपोज़ आपको ऐसी लाइनिंग कर दी जाए, फिर ऐसी लाइनिंग कर दी जाए, तो आप किस-, कैसे करोगे इसको काउंट कि कितने ट्रायंगल इसमें बन रहे हैं। आइए इसको भी देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर अब आपकी स्क्रीन पे है। क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए क्या है, find the number of triangle in the given diagram. यहाँ पे आपको एक डायग्राम दिया है और इसमें काउंट करने हैं कि कितने ट्रायंगल होंगे। तो सबसे पहली बात जो भी हमने आपको बताई कि जितने पोर्शन आपको दिखे, यानी कि जितने पार्ट्स दिख रहे हैं उसको हमें क्या करना है, नंबरिंग कर लेना है। तो नीचे वाले में कितने पार्ट्स आपको दिख रहे हैं, वन टू थ्री, इसको हमने नंबरिंग कर लिया। सेम इतने ही पार्ट्स हमें ऊपर भी दिख रहे हैं, वन टू थ्री, और यहाँ पे भी क्या है, वन टू थ्री, तीन पार्ट्स दिख रहे हैं। बस आपको क्या करना है, वही चीज़ जो ऐड करना है। अब यहाँ पे हम एक एक में ऐड करेंगे सब में, ठीक है। सब में थ्री पार्ट्स हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि एक में हमने ऐड किया और उसमें थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपके टोटल ट्रायंगल निकल जाएंगे। या फिर आप क्या करो, अलग-अलग तीनों को ऐड कर लो। तो पहले इन तीनों को ऐड करते हैं, वन प्लस टू थ्री और थ्री प्लस थ्री कितना हो गया, सिक्स ट्रायंगल यहाँ से आ रहे हैं। सिक्स ट्रायंगल सेम इस वाले से भी आएंगे और सिक्स ट्रायंगल आपको इस वाले से भी मिलेंगे। तो ओवरऑल जब हम सबको ऐड कर देंगे तो six plus six twelve, twelve plus six कितना हो गया, एटीन ट्रायंगल। तो इस वाले डायग्राम में ओवरऑल आपको एटीन ट्रायंगल मिल रहे हैं। अब इसका इजी वे देखिए और हम इसको इजी से कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको इजी से सॉल्व करने के लिए आपको सिर्फ यही चीज़ देखना है कि सब में इक्वली पार्ट्स हैं। जब सब में इक्वल पार्ट्स हैं तो आप किसी एक में नंबरिंग कर लो, वन टू थ्री, कितने आ गए, सिक्स ट्रायंगल आ गए। और कितनी ये हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको भी देख लीजिए। हॉरिजॉन्टल लाइन से कितने पार्ट हो रहे हैं, तीन पार्ट हो रहे हैं। पहला एक पार्ट, फिर ये दूसरा पार्ट और ये फिर ये तीसरा पार्ट। तो इसी में हमको क्या करना है, थ्री से मल्टीप्लाई कर देना है। तो सिक्स थ्री ज़ा कितना हो गया, एटीन ट्रायंगल। ये आपका हो गया और अच्छे से निकल जाएगा, यानी कि बहुत ही जल्दी से आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं थोड़ा सा डायग्राम को और टफ करते हैं और कॉम्प्लिकेटेड बनाते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए, यहाँ पे आपको थोड़ा सा डायग्राम और कॉम्प्लिकेटेड दिया गया है। अब इसमें आपको क्या करना है, ट्रायंगल काउंट करने हैं कि how many triangles in the given diagram. तो जल्दी से बताइए इसमें कितने ट्रायंगल होने चाहिए। ट्रिक आपको हमने एक ऐसी बताई है जो सारे ही डायग्राम में अप्लाई कर सकते हो आप लोग। ऐसा नहीं है कि इस डायग्राम में नहीं होगी या फिर दूसरे डायग्राम में हो जाएगी। ऐसी ट्रिक है जो आप किसी भी डायग्राम में अप्लाई करोगे तो वो आराम से सॉल्व हो जाएगा। अब देखिए इसमें क्या है, इसमें ये वाली लाइन पूरी यहाँ तक आई है और ये वाली लाइन यहीं पे है। तो हमने आपको सिर्फ इतना बताया है कि आपको काउंट करने कितने पार्ट्स हुए हैं। तो आपको इस वाले पोर्शन में कितने पार्ट्स दिख रहे हैं, इस वाले पोर्शन में तो आपको सिर्फ दो ही पार्ट दिख रहे होंगे, ठीक है, समझिएगा ध्यान से। इस वाले पोर्शन में आपको दो ही पार्ट दिख रहे होंगे। कौन कौन सा पार्ट है, एक है वन और दूसरा है ये टू। उसके बाद ऊपर वाले पोर्शन में हम जाते हैं तो ऊपर वाले पोर्शन में आपको यहाँ पे तीन पार्ट्स दिख रहे हैं। कितने पार्ट्स हैं, वन टू और थ्री। तो हो गया ना इजीली सॉल्व। आपको इस वाले नंबर को ऐड कर लेना है और इस वाले नंबर को भी सभी को ऐड कर लेना है। दोनों नंबर को हम फिर से क्या करेंगे, ऐड कर देंगे और आपका आंसर ईजिली आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे क्या नंबर है, वन और टू है, यानी कि इस वाले से थ्री ट्रायंगल आपको मिल रहे हैं और इस वाले से हमें कितने ट्रायंगल मिलेंगे, one plus two three, three plus three six, यानी कि यहाँ से मिल रहे हैं सिक्स ट्रायंगल। तो ओवरऑल इस वाले पूरे ट्रायंगल से आपको मिलते हैं नाइन ट्रायंगल, ठीक है। नाइन ट्रायंगल कैसे आए, ऊपर वाले से सिक्स, नीचे वाले पोर्शन से थ्री, तो सिक्स प्लस थ्री कितना हो गया, नाइन ट्रायंगल। तो इस वाले डायग्राम से आपको नाइन ट्रायंगल मिले। थोड़ा सा और डायग्राम को कॉम्प्लिकेटेड करते हैं। अब इसमें बताइए आप कितने ट्रायंगल होने चाहिए। तो अब आपको ट्रिक पता चल गई है तो क्वेश्चन बहुत ही ईजी लग रहे होंगे, काफ़ी ईजिली सॉल्व हो जाएंगे। इसके पहले ट्रिक ना पता होती और आपको ट्रायंगल काउंट करना होता तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता, ठीक है। तो जल्दी से बताइए इसमें कितने ट्रायंगल होने चाहिए। वही चीज़ हमें देखनी है, कितने कितने पार्ट्स कहाँ कहाँ पे हैं, यानी कि पहली लाइन आपको टॉप से आती हुई मिलनी चाहिए और टॉप से आकर के ये यहाँ तक पूरी मिल रही है, तभी हम इसको पार्ट काउंट कर सकते हैं, अदरवाइज हम पार्ट नहीं काउंट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये लाइन जो मिल रही है, देख रहे हैं कि आप टॉप से आ रही है, तो बस इसमें कितने पार्ट हो गए हैं नीचे वाले में, दो पार्ट्स। इसके बाद हम इसके ऊपर वाले में देखते हैं तो यहाँ पे आपको कितने पार्ट्स मिल रहे हैं, इस वाले में हमें मिल रहे हैं दो पार्ट्स और इसके ऊपर वाले में देखेंगे तो यहाँ पे मिल रहे हैं आपको तीन पार्ट्स, ठीक है, वन टू थ्री। और उसके भी ऊपर वाले में देखेंगे तो यहाँ पे भी टॉप से लाइन आ रही है और यहाँ तक ही जा कर के एंड हो रही है। तो ऊपर वाले पोर्शन में आपको कितने पार्ट्स मिल रहे हैं जल्दी से बताइए। ऊपर वाले पोर्शन में आपको मिलेंगे four parts, one two three four, और यहाँ पे आपको थ्री पार्ट्स और यहाँ पे आपको टू पार्ट्स। तो क्या करना है, ये जितने भी नंबर्स हैं उन सभी को ऐड कर लेना है। तो वन और टू को ऐड करेंगे तो थ्री ट्रायंगल यहाँ पे आ रहे हैं, इस वाले में सिक्स ट्रायंगल आएंगे और इसके ऊपर वाले में ऐड करेंगे तो one plus two three, three plus three six और सिक्स प्लस फोर कितना हो गया, टेन ट्रायंगल। तो इस वाले से आपको मिल रहे हैं टेन ट्रायंगल। तो ओवरऑल इस डायग्राम में कितने ट्रायंगल आ गए हैं, ten plus six sixteen, sixteen और थ्री कितना हो गया, नाइनटीन। तो नाइनटीन ट्रायंगल आपको मिल रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। यानी कि ये वाला जो डायग्राम है, इस पूरे डायग्राम में अगर आप काउंट करोगे अच्छे से तो आपको मिलेंगे नाइनटीन ट्रायंगल। ओके, यहाँ तक क्लियर हुआ अच्छे से। अब आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि थोड़ा अलग लेवल का डायग्राम होने वाला है। अब इसमें देखिए यहाँ पे ना तो आपको हॉरिजॉन्टल लाइन दी गई है और ना ही आपको एक भी वर्टिकल लाइन दी गई है, और इसमें हमें ट्रायंगल काउंट करना है। तो ये डायग्राम हो सकता है थोड़ा सा इजी हो रहा होगा, आप लोग इसको देख के आराम से ट्रायंगल काउंट कर लोगे। पर अगर इसके अंदर भी डायग्राम बना दिया जाए, फिर इसके अंदर भी बना दिया जाए, तो क्या आप लोग अब काउंट कर सकते हो? थोड़ा टफ हो जाएगा अब काउंट करना। अब इसकी ट्रिक देखिए, ट्रिक से बहुत ही ईजिली ये क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है। जब भी आपको मिल जाए कोई एक ट्रायंगल बना हुआ और उसके अंदर दूसरा ट्रायंगल बना हुआ, एक चीज़ बस इसमें याद रखने वाली है कि जो ट्रायंगल के पॉइंट्स होंगे ना, जितने भी कॉर्नर्स होंगे वो इस वाले ट्रायंगल को टच करने चाहिए, तब के लिए ये रूल अप्लाई होगा। अगर आपको ऐसा डायग्राम मिलता है, एक ट्रायंगल ये बना है, इसके अंदर ऐसा ट्रायंगल है, तब के लिए ये रूल नहीं अप्लाई होगा। ठीक है, ये रूल नहीं अप्लाई होगा जो अभी हम बताएंगे वो कहाँ पे अप्लाई होगा, जब इसके तीनों कॉर्नर्स इस वाले ट्रायंगल को टच कर रहे होंगे। ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल हो और तीनों कॉर्नर दूसरे वाले ट्रायंगल को टच कर रहे होंगे, तब के लिए ये रूल अप्लाई होगा। कौन सा रूल है इसको देख लेते हैं। यहाँ पे आपको जब ऐसा डायग्राम मिले और आपको ट्रायंगल काउंट करना होगा तो सिंपल सा लगाइए फोर एन माइनस थ्री का फॉर्मूला। कौन सा फॉर्मूला? Four n minus three. यहाँ पे एन क्या है, तो एन है नंबर ऑफ ट्रायंगल। कितने ट्रायंगल हैं? ये पहला ट्रायंगल हो गया और ये वाला क्या हो गया, दूसरा ट्रायंगल हो गया। तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई, क्योंकि दो ट्रायंगल आपको इस डायग्राम में दिए हुए हैं। ठीक है, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल है और दो ट्रायंगल आपको दिख रहे हैं, तो हमने एन की वैल्यू क्या रख देनी है, एन की वैल्यू हमने रख दी टू। तो फोर इंटू टू कितना हो गया, एट हो गया। और एट में से हम थ्री को माइनस कर लेंगे तो कितने ट्रायंगल आ जाएंगे, फाइव ट्रायंगल। तो इस डायग्राम में आपको कितने ट्रायंगल मिल गए, फाइव ट्रायंगल मिल गए। अब थोड़ा सा हम इसी डायग्राम को और कॉम्प्लिकेटेड करते हैं, इसमें कुछ लाइनिंग कर देते हैं। तो इसमें हमने कर दी अब लाइनिंग। ठीक है, अभी तक आपने फोर एन माइनस थ्री से निकाला था, तो फोर एन माइनस थ्री से आपको फाइव ट्रायंगल यहाँ पे मिल रहे थे। यही सेम डायग्राम था, बस ये वाली लाइनिंग जो है ये नहीं थी। अब हमने इसमें क्या कर दी, ये लाइनिंग भी कर दी है। तो विदाउट लाइनिंग आपको यहाँ से मिल रहे थे फाइव ट्रायंगल। अब लाइनिंग होने से क्या फ़र्क पड़ेगा, कितने ट्रायंगल बढ़ गए? तो लाइनिंग होने से बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा, आपके सिर्फ कितने ट्रायंगल बढ़ गए, one two one two one two. और आपको यहाँ पे वन टू ऐड नहीं करना है। क्यों नहीं ऐड करना है? क्योंकि आपका ऑलरेडी ये वाला जो ट्रायंगल है ना, ये वाला triangle four and minus three वाले में काउंट हो चुका है। तो जब फोर एंड माइनस थ्री वाले में काउंट हो चुका है तो आपको फिर से काउंट नहीं करना है इसको, ठीक है। तो आपको सिंपली क्या करना है, फोर एंड माइनस थ्री वाले फॉर्मूले से कितने ट्रायंगल आपको मिल रहे थे इस डायग्राम में, फाइव ट्रायंगल मिल रहे थे। और एक्स्ट्रा कितने ट्रायंगल हो गए लाइनिंग की वजह से, ये हम काउंट कर लेते हैं। तो one two three four five six, six triangle जो है ये एक्स्ट्रा मिल रहे हैं। तो ओवरऑल कितने ट्रायंगल आ रहे हैं इस डायग्राम से, ओवरऑल आपको मिल जाएंगे इलेवन ट्रायंगल, ठीक है। समझ में आया यहाँ तक? इस डायग्राम से आपको कितने ट्रायंगल मिल गए कंप्लीटली, इलेवन ट्रायंगल। फाइव ट्रायंगल हो गए फोर एंड माइनस थ्री से और सिक्स ट्रायंगल हो गए जो लाइनिंग की वजह से आ रहे हैं। सारी चीज़ें क्लियर हुई। अब इसका थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड देख लेते हैं, फिर इसके बाद वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। देखिए अब ये वाला एक डायग्राम दिया है, इसमें ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल, फिर उसके अंदर भी ट्रायंगल आपको दिया है। और एक चीज़ जो हमने नोटिस करने को कही थी वो यही है कि सारे पॉइंट्स जो हैं क्या हो रहे हैं, टच हो रहे हैं, ठीक है। जब सारे पॉइंट टच हो रहे हैं तो आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है कौन सा, फोर एन माइनस थ्री का। हमने लगा दिया कौन सा formula, four n minus three का। अब यहाँ पे एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एन की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी थ्री, क्योंकि एक ट्रायंगल ये वाला है, दूसरा ट्रायंगल ये है और तीसरा ट्रायंगल जो अंदर छोटा सा बना है ये वाला है। तीन ट्रायंगल आपको दिए गए हैं ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल में। तो एन की वैल्यू हमने कितनी रख दी, थ्री रख दी और माइनस कर दिया थ्री से, तो फोर इंटू थ्री कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। ट्वेल्व में से थ्री को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा नाइन, ठीक है। तो इस डायग्राम में आपको कितने ट्रायंगल मिल गए, नाइन ट्रायंगल मिल गए यहाँ से। किस फॉर्मूले से, फोर एन माइनस थ्री के फॉर्मूले से, ठीक है। अब आइए इसमें भी लाइनिंग कर देते हैं और फिर देखते हैं नेक्स्ट डायग्राम में कि इसमें कितने ट्रायंगल होंगे। आइए देख लेते हैं लास्ट क्वेश्चन जो कि क्वेश्चन नंबर टेन है। क्वेश्चन नंबर टेन में आपको क्या दिया गया है, जो नाइन वाले में था सेम वही क्वेश्चन है ये, बस हमने क्या कर दिया यहाँ पे लाइनिंग ड्रॉ कर दी है। आइए हम लोग देख लेते हैं कि फोर एंड माइनस थ्री से यहाँ पे कितने ट्रायंगल आ रहे थे, तो ये आ रहे थे नाइन ट्रायंगल। और कितने ट्रायंगल एक्स्ट्रा हो गए लाइनिंग की वजह से, तो वही सिक्स ट्रायंगल जो है एक्स्ट्रा हो गए। काउंट कर लीजिए, one two three four five and six, six triangle जो है ये लाइनिंग की वजह से एक्स्ट्रा हो गए। तो ओवरऑल इस डायग्राम में आपको मिल जाएंगे फिफ्टीन ट्रायंगल। ओके, तो होप सो आप लोगों को सारे क्वेश्चन काफ़ी अच्छे समझ में आए हैं। हॉरिजॉन्टल लाइन, वर्टिकल लाइन, ये सारे क्वेश्चन भी समझ में आ गए हैं। बस आपको क्या देखना है, कितने पार्ट्स हुए हैं और आप उसी के अकॉर्डिंग नंबरिंग कर दो। जितनी नंबरिंग रहेगी उसी को सबको ऐड कर लो और आपका निकल जाएंगे कि कितने ट्रायंगल्स आ रहे हैं। बहुत ही ईजी से आपको समझ में आ गया होगा। आपको हम एक होमवर्क क्वेश्चन भी प्रोवाइड करेंगे, आप लोग उसको सॉल्व करिए, उसका आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको समझ में आया होगा तो आप लोग बहुत ही ईजिली से सॉल्व कर ले जाओगे, ठीक है। तो आइए पहले आपको बता देते हैं कि कौन सी बुक आपके लिए बेस्ट रहेगी Reasoning के प्रिपरेशन के लिए।
अगर आप स्कूल लेवल पे Reasoning की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आपको बुक लेनी चाहिए Olympiad reasoning वर्कबुक। ये सारे ही ग्रेड के लिए अलग-अलग अवेलेबल है मार्केट में। आपको जिस भी ग्रेड की प्रिपरेशन करनी है उस ग्रेड की बुक लीजिए और आराम से अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करिए, ठीक है। और अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम पे Reasoning की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आपको बुक लेनी चाहिए a modern approach to the verbal and non verbal reasoning by the R S Agarwal. ये आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए। ओके, तो सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई। अब आपको देते हैं होमवर्क क्वेश्चन, इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपको क्या करना है, find out the number of triangles in the given diagram. इसका जो भी आंसर होगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you so much.